बीएसई इंडिया के सामने जो बुल है उसकी कहानी काफ़ी इंटरेस्टिंग है और ये बुल सिंबल है स्टॉक मार्केट के ग्रोथ का और कंटिन्यूअस ऑप्टिमिज्म नेचर का। लेकिन इसका एक कनेक्शन Common Man के साथ है जिसकी कहानी हम लोग आज देखते हैं। एक छोटी से शहर में रहने वाले रमेश की कहानी है ये। रमेश वो थे जिनके सपने काफ़ी बड़े थे और उन्हें पता चला था कि बीएसई इंडिया जो भारत का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है वहाँ से लोग बहुत अमीर बनते हैं। लेकिन रमेश के पास ना ज़्यादा पैसे थे और ना ही स्टॉक मार्केट का ज्ञान। एक दिन रमेश ने डिसाइड किया कि वो मुंबई जाएंगे और वो स्टॉक मार्केट के बारे में सब कुछ सीखेगा। मुंबई पहुंचने के बाद बीएसई इंडिया के बाहर उन्होंने ये बुल स्टैचू देखी। उस बुल स्टैचू को देखकर रमेश को लगा कि ये बस एक मूर्ति है, लेकिन उसके अंदर की छुपी हुई सिंबॉलिक कहानी थी। बुल का मतलब होता है बुलिश मार्केट, मतलब एक ऐसी मार्केट जिसमें ग्रोथ होती है और लोग पैसे कमाते हैं। रमेश ने डिसाइड किया कि वो भी बुल की तरह अपने कैरियर में ग्रोथ करेगा। उसने स्टॉक मार्केट की छोटी सी छोटी बातें सीखना शुरू किया। पहले थोड़ी इन्वेस्टिंग किया, गलतियां की, लेकिन धीरे धीरे वो सीखते गए, समझते गए मार्केट कैसे काम करता है, हर एक चीज़। कुछ सालों के अंदर रमेश ने इतना कुछ सीख लिया कि वो खुद एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन गया। आज जब भी लोग उस बुल स्टैचू को देखते हैं तो रमेश जैसे हज़ारों Common Man को याद करते हैं जो अपनी मेहनत, लगन और डिटर्मिनेशन से स्टॉक मार्केट में अपनी जगह बना रहे हैं। बीएसई के सामने खड़ा ये बुल आज भी सपनों का सिंबल है। ये हमें याद दिलाता है कि अगर हम मेहनत करें, करते रहें और मेहनत के साथ किसी भी चीज़ को सीखते रहें तो हम भी फाइनेंशियल जर्नी में सक्सेसफुल बन सकते हैं। बीएसई स्टॉक एक्सचेंज के सामने खड़ा ये बुल और ये Common Man हर किसी को याद दिलाता है कि आपके सपनों के बीच में सिर्फ आपकी मेहनत और डिटर्मिनेशन चाहिए। हर एक सपना पूरा होता है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक पे। Stay tuned, take care, thank you so much.